नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका ABHISHEK Tutorial पे स्वागत करता हूं। इंटर का रिजल्ट अब हो गया, अब है आपके कॉलेज में एडमिशन की बारी। चाहे बीए में एडमिशन लेना चाहते हैं, बीएससी में एडमिशन लेना चाहते हैं या बीकॉम में एडमिशन लेना चाहते हैं, सभी के लिए पूरी अपडेट यहाँ पे मैं लेकर आया हूँ। तो पूरी खबर बिल्कुल ध्यान से देखेंगे आप लोग। साथ ही साथ जो कम मार्क्स लाए हैं, जो फर्स्ट है, सेकंड है या थर्ड है, सभी का कॉलेज में एडमिशन होगा। कैसे आप लोग का एडमिशन लेना है, किस कॉलेज में एडमिशन लेना है, ये पूरी प्रक्रिया मैं बताने जा रहा हूँ। तो पूरी खबर बिल्कुल ध्यान से देखेंगे ताकि आप लोगों का जो एडमिशन है वो सभी का हो पाए, क्योंकि बहुत लोगों को जानकारी नहीं होती है, जिस कारण से जो सेकंड वाले या थर्ड वाले हैं उन्हें अच्छे कॉलेज नहीं मिल पाते हैं जानकारी के अभाव में। इसीलिए मैं ये वीडियो बनाया हूँ। बहुत लोग कमेंट में लगातार पूछ रहे थे सर कि कॉलेज में एडमिशन कब से होगा, इसके लिए एक वीडियो लेकर आए। तो मैं कमेंट को बार बार पढ़ता हूँ और देखता हूँ कि कौन सा छात्र जो है किस चीज़ को ज़्यादा डिमांड हो रही है, तो ये वीडियो मुझे लाना ज़रूरी लगा, इसलिए मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ। तो पूरी खबर बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। चैनल पे पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लेंगे ताकि हर अपडेट आपको मिलती रहे। दोस्तों, मैंने वादा भी किया था कि इंटर रिजल्ट के बाद मैं ग्रेजुएशन में एडमिशन की सारी प्रक्रिया आप लोग को बताऊंगा। देखिए, ग्रेजुएशन में एडमिशन की जो प्रक्रिया हो गई है वो हो गई है ऑनलाइन, यानी सबसे पहले आपको जो है ऑनलाइन अप्लाई करना होता है, ऑनलाइन अप्लाई करना होता है। उसके बाद जो है कॉलेज का मेरिट लिस्ट आता है। मेरिट लिस्ट जो है तीन चरणों में आता है, पहला, सेकेंड और थर्ड। पहली मेरिट लिस्ट में अगर आपका नाम है तो आप जाकर एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। अगर आपका नाम पहली मेरिट लिस्ट में नहीं है तो सेकंड मेरिट लिस्ट जो है फिर से जारी होती है, उसमें आप देख सकते हैं। इसी तरीके से आपका मेरिट लिस्ट जो है तीन मेरिट लिस्ट आती है। अब बात करते हैं कि किस कॉलेज में एडमिशन लेना बेहतर होगा, अगर आप फर्स्ट डिवीज़न है या सेकेंड डिवीज़न है या थर्ड डिवीज़न है तो। देखिए, जिनके मार्क्स अच्छे हैं वो बिहार के टॉप टेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं। सबसे पहले बात कर ली कि सबसे टॉप यूनिवर्सिटी बिहार में मानी जाती है तो वो है आपका पटना यूनिवर्सिटी, ठीक है। पटना यूनिवर्सिटी में आपका जो एडमिशन है उसके लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होता है, यानी उसके लिए आपको एग्ज़ाम देना होगा। अप्लाई करने के बाद एग्ज़ाम के में आवेदन होता है, आप एग्ज़ाम में बैठते हैं, उसके बाद जो रिजल्ट आता है उसके अनुसार जो है आपको कॉलेज मिलता है। तो ये तो हो गई पटना यूनिवर्सिटी की बात। अब बात करें पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी। देखिए, पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी जो है उसके लिए कोई एग्ज़ाम नहीं होता है, आप सिंपली जो है इंटर पास हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। सेकंड वाले भी कर सकते हैं, लेकिन सेकंड वाले का पहली मेरिट लिस्ट में नाम आना थोड़ा मुश्किल सा लगता है। लेकिन अगर आप जो है ऐसे कॉलेज सेलेक्ट करते हैं जहाँ की कटअप कम जाते हैं। देखिए, होता क्या है कि आपको कटअप लिस्ट देखना होता है पिछले सालों का। तो पिछले साल का कटअप लिस्ट मैं जल्द वीडियो लेकर आ जाऊंगा कि पिछले साल का जो कटअप लिस्ट था किस कॉलेज का कितना गया था पहली मेरिट लिस्ट में, तो उससे ये अंदाज़ा हो जाएगा कि मेरा कितना मार्क्स है और मैं किस कॉलेज के लिए आवेदन करूँगा तो मेरा वहाँ हो जाएगा। क्योंकि यहाँ से बिहार बोर्ड तो ख़त्म हो जाता है, यहाँ से आपका यूनिवर्सिटी का खेल शुरू हो जाता है। तो आपका पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी में बहुत सारे कॉलेज ऐसे भी हैं जहाँ की कटअप जो है वो कम जाते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पे तो हो गई patliputra university. फिर है मगध यूनिवर्सिटी। तो सभी का उसी तरीके से मगध यूनिवर्सिटी में भी आपका तीन से चार मेरिट लिस्ट जारी होती है। यानी बिहार की जितनी भी यूनिवर्सिटी है, चाहे आप दरभंगा की बात कर लें या भागलपुर यूनिवर्सिटी की बात कर लें, ठीक है, बिहार की जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं सभी का यहाँ पे ABHISHEK Tutorial पे आपको एडमिशन की तारीख निकलती है, उसके लिए अप्लाई कैसे करना है, सब कुछ यहाँ पे प्रक्रिया आपको समझाई जाती है। जो छात्र यहाँ पे सोच रहे हैं कि उन्हें मार्क्स कम मिले हैं, वो स्क्रूटनी के लिए आवेदन किए हैं, वो आखिर कॉलेज में एडमिशन कैसे लेंगे, तो आपको बता दें कि अगर आपने स्क्रूटनी के लिए आवेदन किया है तो भी यहाँ पे कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप कॉलेज में जो है वो एडमिशन जो है वो ले सकते हैं। कैसे लेंगे, देखिए, अगर आपके मार्क्स कम हैं या एक या दो सब्जेक्ट में क्रॉस लगा हुआ है तो भी आप कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। कैसे? आपने अगर स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर दिया है तो आपको पता है कि स्क्रूटनी का रिजल्ट जो है अप्रैल के लास्ट में ही आपका जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, तो अप्रैल के लास्ट में जारी कर दिया जाता है। अगर आप पास हो जाते हैं तो आप बेशक जो है आप कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। बात करें कि किस यूनिवर्सिटी का एडमिशन, देखिए यहाँ पे सभी यूनिवर्सिटी का एडमिशन एक साथ शुरू नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि सभी का एक ही डेट में शुरू हो जाएगा और एक ही डेट में ख़त्म हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे जो पिछले साल जो है थोड़ा लेट से एडमिशन शुरू हुआ था क्योंकि कोरोना का दौर था, और यहाँ पे देखिए एग्ज़ाम हो गया है। अब एक एक यूनिवर्सिटी जो है अपना लिस्ट जो है तैयार करेगी, एडमिशन का जारी करेगी। लेकिन इससे पहले देखिए यहाँ पे सीबीएसई का एग्ज़ाम होना है, क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं है कि कॉलेज में सिर्फ बिहार बोर्ड का लड़का ही एडमिशन लेता है। जो सीबीएसई से पास करता है वो भी ग्रेजुएशन में जाकर यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करता है, तो वहाँ पे सीबीएसई बिहार बोर्ड ऐसा कुछ नहीं रह जाता है। ठीक है, सिर्फ यूनिवर्सिटी का खेल होता है, हिंदी इंग्लिश मीडियम कुछ नहीं रह जाता है, सिर्फ यूनिवर्सिटी का खेल होता है। तो यहाँ पे बात करें कि जब तक सीबीएसई का इंटर का एग्ज़ाम यानी ट्वेल्थ का एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं हो जाता, रिजल्ट नहीं हो जाता है, ठीक है, तो कोई भी यूनिवर्सिटी जो है अपना एंट्रेंस एग्ज़ाम का या एडमिशन का जो लिस्ट है वो तैयार नहीं करेगी और ना ही आपका आवेदन के लिए कोई एप्लीकेशन जारी करेगी। फिर भी बात कर लें कि बहुत सारे यूनिवर्सिटी ऐसे हैं जैसे कि आरा का यूनिवर्सिटी है, वीर कुंवर सिंह, ठीक है, बहुत सारा यूनिवर्सिटी ऐसा है जो एडमिशन लिस्ट जो है वो जारी कर सकता है, क्योंकि इंटर का रिजल्ट जारी हो गया है। उसे कॉलेज में अच्छे लड़के चाहिए जिन्होंने इंटर में अच्छे मार्क्स प्राप्त किए हैं, वो आवेदन करेंगे। हर यूनिवर्सिटी चाहता है कि उसके पास टॉप लड़के पहुँचे। ठीक है, तो जो यूनिवर्सिटी पहले डेट जारी करती है वो अच्छे लड़के उसके पास पहुंच जाते हैं। ठीक है, तो यही चीज़ होता है कि डेट जो है आपका कभी भी जारी हो सकता है, बस खुद को अपडेट रखने की ज़रूरत है। अब सिलेक्ट करना है कि आपको हम आर्ट्स लेंगे या साइंस लेंगे या कॉमर्स लेंगे, ये आप पे निर्भर करता है। एक आर्ट्स का लड़का आर्ट्स ही ले सकता है, साइंस कॉमर्स तो ले नहीं सकता है, लेकिन एक साइंस या कॉमर्स का लड़का या साइंस का लड़का है वो आर्ट्स भी ले सकता है और कॉमर्स भी ले सकता है। कॉमर्स में भी सीमा निर्धारित है, सभी साइंस वाले कॉमर्स नहीं ले सकते, तो यहाँ पर साइंस वाले जो आर्ट्स भी ले सकते हैं। अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं फ्यूचर में और साइड से चाहते हैं ग्रेजुएशन भी कंप्लीट हो जाए तीन साल में और इधर कहीं कोचिंग क्लास करके मैं सरकारी नौकरी की भी तैयारी भी कर लूँ, तो आपके लिए बेहतर होगा कि आप बीए के साथ जाएं, यानी बीए में हिस्ट्री ऑनर्स ले सकते हैं, साइंस वाले लड़के भी हिस्ट्री ऑनर्स ले सकते हैं। इससे आपका हिस्ट्री भी अच्छा हो जाएगा और पता है कि एग्ज़ाम में हिस्ट्री से क्वेश्चन कितने पूछे जाते हैं, तो ये फ़ायदा होगा आपका हिस्ट्री ऑनर्स लेने का। फिर भी अगर आपका साइंस में ज़्यादा दिलचस्पी है, साइंस आपका अच्छा है, तो आप साइंस भी ले सकते हैं, नो डाउट आगे के फ्यूचर में काम आएगा। अगर आप फिजिक्स ऑनर्स ले लेते हैं साइंस वाले, अगर फिजिक्स में 45% आपका हो रहा है तो आप फिजिक्स ऑनर्स में ले सकते हैं। फिजिक्स ऑनर्स का भी आगे फ्यूचर में काफ़ी अच्छा स्कोप है, उससे आपको सिर्फ गवर्नमेंट जॉब नहीं प्राइवेट जॉब में बहुत अच्छा स्कोप मिलता है। जो फिजिक्स ऑनर्स होते हैं या मैथ्स ऑनर्स होते हैं उनका बहुत ज़्यादा स्कोप है। ठीक है, ये सब कुछ आप पे निर्भर करता है कि आपका कौन सा सब्जेक्ट अच्छा है। फिर भी अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी करेंगे तो मैं आप लोगों को जो सजेस्ट करूंगा, मैं सजेस्ट करूंगा साइंस ना लें, आर्ट्स ले लें, ताकि आप सरकारी नौकरी की आराम से तैयारी कर सकें। क्योंकि अगर साइंस लेते हैं तो आपको अलग से उसकी क्लासेस करनी पड़ेगी, अगर आप आर्ट्स लेते हैं तो उसकी तैयारी आप खुद से भी कर सकते हैं। तो साइंस लेको तो कोचिंग क्लासेस तो करनी होगी, फिर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर नहीं पाओगे। तो ये सब कुछ आप पे डिपेंड करता है कि अगर आपको अपने कॉलेज को ही आगे ले जाना है, उसी को कैरियर के रूप में लेना है, किसी को प्रोफेसर बनना है, ठीक है, तो वो सभी तो अब जो आपका स्ट्रीम है वो लेकर चल सकते हो आप। ठीक है, बाकी जो भी आपका एडमिशन की डेट जारी होता है आपको जल्दी एक वीडियो बनाकर मैं दे दूंगा। और कौन से यूनिवर्सिटी है जो सबसे अच्छा है बिहार के लिए, तो वो है आपका पटना यूनिवर्सिटी है। पटना यूनिवर्सिटी के लिए सबसे बेहतरीन वीडियो मैं लेकर आ रहा हूँ बहुत जल्द, बस चैनल पे बने रहना। पटना यूनिवर्सिटी की सारी फैसिलिटी बताऊँगा, क्या क्या इसमें खासियत है जो हर बिहारी का सपना होता है पटना यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने का। तो यहाँ पर सबसे पहले वो वीडियो आने वाली है मैंने चैनल पर, बस कुछ दिन वेट कीजिए, एक से दो दिन में वो वीडियो जल्द आ जाएगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching this video. Video को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए ताकि सभी छात्र को जानकारी मिल सके।